वेल्कम बाइक टू माई चैनल स्जिता की रैस्पी!」 आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर चिल्ली। पनीर चिल्ली बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो छोटी प्याय्ज, जिसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है एक सिम्ला मेर्च, चार से पाच हाजी मेर्च को हमने बीच से कट कर लिया है अद्रग को हमने ग्रेट कर लिया है और लेशन को भी हमने ग्रेट कर लिया है पनीर को भी हमने छोटे छोटे टुकडों में कट कर लिया है इसमें हम डालेंगे कॉर्ण फ्लोर दो बड़ी चमच हमने इसमें कॉन्फ्लोर राट किया है एक चाथ थाई चमच हमने लिया है आप एक काली मिश्च का पाउडर पनीर और कॉन्फ्लोर को हम अच्छे से मिख सल लेंगे यहाँ पर हमने लिया है पैन इसमें हम डालेंगे ओयल दो बड़ी चमच की करीब हमने इसमें ओयल लिया है अभी हम इसमें पनी को डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे हमें हलका ब्राउन इसे करना है पनीर हमारे जब हलके ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे पनीर हमारे हलके ब्राउन हो तुके हैं अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे इसमें हम डालेंगे एक बड़ी जम्मट फिर इसमें डालेंगे लेसंज मतों थे ग्रेट करके रखा था sido मत अग्रात हम इसमें डालेंगे ग्रेट क्या हुआ आज रहा हैं इसे हम एक मिह पर देख करेंगे श्र Mikey he में इसे में डालेंगे कटा हो कि आज अपने इसे हम हल्का साय गोल्डिन करेंगे पिर इसमें डालेंगे हम सिंदा में अधिक दो मिलिट के लिए हम इसे कुई कर लेना है वाल में हम अपने साइस को कर लेंगे एक चम मच रिटचिली साईस एक चम मच ग्रीन चिली सास एक चम मच टमेटो कैछप इसमें हम डालेंगे एक उच्छी से, exact lic, ढालेंगे यिसमें हम डालेंगे दो भड़ी चंमाच मैदा, एक चोटी वाह बाल पानी जालेंगे और इसका एक पतला सा गोल रेडी कर लेंगे हमारा गोल बनकर रेडी हो गया है अभी हम चलते हैं अपनी सब्जियों के तरफ इसमें पहले डालेंगे आधी छोटी चमाइज नमख इसमें डालेंगे सॉस जो हमने मिस्क करके रखे थे सॉस को भी हम एक नट के लिए भोल लेंगे ताकि इसे सॉस हमारा अच्छे से भिल गया है इसमें हम डालेंगे मैदे का गोल इसे भी हम एक से दो मिनट तक कुक कर लेंगे ऐसे पनीर को भी हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे दो मिनट के लिए हम इसे गयस के फ्लिम पर रखेंगे गयस को हम आप कर देंगे और एक प्लिट में इसे सर्फ करेंगे पनीर चिल्ली हमारी बनकर रेडी है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आये तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे नए नए वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें कमेट बाक्स में लिखकर जरू बताए कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं ठैंक यू